सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सबका आपके अपने channel N C E R T eTeaching में। आज मैं जिस comics का रिव्यू लेकर के आया हूँ वो है निशाचर। ये निशाचर का एक ऐड है और इसके साथ में एक और, एक और ऐड मैंने शामिल किया सर्वनाश का। क्या कनेक्शन है इन दोनों का? एक तो कनेक्शन क्लियर दिख रहा होगा आपको, Super Commando Dhruv DOGA, Super Commando Dhruv DOGA। ये पहला मेरा comics का रिव्यू है जिसमें Nagraj की बात मैंने नहीं करी है, Super Commando Dhruv की विश्राम की बात करी जाएगी इसमें। खैर, तो पहले निशाचर कैट को रीड कर लेते हैं। जैसा कि उस समय जो TWO IN ONE विशेषांक आते थे उसमें दो सुपर हीरो पहले किसी रीज़न की वजह से आपस में लड़ते थे, फिर कुछ गलतफहमियाँ होती थी, वो सोल्व हो जाती थी, फिर वो मिलकर लड़ते थे। ऐसा कॉन्सेप्ट था और काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था। तो इन दोनों के बीच में कुछ बहसबाजी दिखा रखी है कि कनपट्टी पर एक गोली और तेरा भेजा मेरा कुत्ता चाट जाएगा, DOGA जो कि डॉग्स यानी कुत्तों से इंस्पायर्ड है। Dhruv बोलता है कि Dhruv का भेजा तो जिसको की ज़िंदगी चाट जाता है तो ट्रिगर दबा अंजाम देख। और नीचे देखिए क्या लिखा हुआ है, उठेगा तूफान जब टकराएंगे दो चट्टानी इंसान। अब ये इस लाइन पे फोकस कीजिएगा आप, पर हारे कोई जीतेगा तो सिर्फ निशाचर। इसके कई मीनिंग निकलते हैं। मैंने क्या मीनिंग निकाला था, ये 1999 में आई थी comics और ऐड 1998 में आ गया था, तो मैं क्लास सेवन्थ में था शायद, तो सेवन्थ एट्थ में था, सेवन्थ चल रहा था क्लास मेरा। तो मैंने क्या मतलब निकाला, देखिए ये जो दोनों सुपर हीरो हैं इन दोनों की खासियत क्या है कि ये इनमें कोई सुपर पावर नहीं है, पहली बात। ये मुंबई में रहते थे, ये राजनगर में रहते थे। इनकी आइडेंटिटी सबको पता थी, हालांकि इनकी आइडेंटिटी किसी को नहीं पता थी। ये मास्क पहनते थे, ये एक डिफरेंस है दोनों में। और दोनों ही रात में अपना काम करते थे क्योंकि इनकी भी अपनी पर्सनल लाइफ थी, दिन में अपनी पर्सनल लाइफ थी, इनकी फैमिली वगैरह थी। तो रात के समय में ये मोटरसाइकिल पर पेट्रोलिंग करते थे, गश्त लगाते थे। ये भी ऐसा ही करते थे। इसकी भी एक DOGA जो है उसका एक जो छद्म रूप है सूरज, जो कि एक जिम वगैरह चलाता है। तो दोनों की लाइफ मिलती जुलती थी, दोनों के दोनों ही रात में काम करते थे, निशाचर थे। निशाचर हालांकि इस विलेन का नाम है जो इस comics में है, बट ये दोनों भी निशाचर हैं एक सेंस में। और उस सेंस में आप देखिए, पर हारे कोई जीतेगा तो सिर्फ निशाचर। मतलब अगर Super Commando Dhruv हारता है और DOGA जीतता है तो DOGA कौन है? निशाचर। और अगर DOGA हार जाता है, Super Commando Dhruv जीतता है, तो Super Commando Dhruv भी कौन है? निशाचर। तो कोई भी हारे जीतेगा कौन? निशाचर। हालांकि ये कॉन्सेप्ट नहीं था, इंटरेस्टिंग है काफ़ी। एंड निशाचर ये है विलेन, और इन दोनों को शायद ये लड़वा रहा है, तो अंत में जीत इसी की होगी। खैर अब मेन comics की बात करते हैं, ऐड को हटाते हैं फिलहाल। ये है निशाचर comics. देखिए निशाचर comics में जो है ये निशाचर एक शैतान टाइप का दिखा रखा है, देव दानव जैसा कुछ दिखा रखा है। ये दो कोई दानव है जिनको ये कंट्रोल कर रहा है। कंप्यूटर इफेक्ट्स हैं थोड़े से, देखिए होलोग्राम टाइप के। और ये Super Commando Dhruv है, DOGA है। कलर धीरज राव जी ने किए होंगे शायद, बाय अनुपम विनोद, अनुपम जी के चित्र हैं, विनोद जी की इंकिंग है। और यहाँ पे लिखा हुआ है धीरज वर्मा शायद, फोकस कर लेते हैं, हाँ तो उन्होंने कलर के इस तरीके के लाइट कलर जैसे मैंने बताया था ना आपको, इससे पहले मैं विष अमृत सिंगल इशू का रिव्यू कर चुका हूँ, ये देखिए, तो उसके जैसे कलर हैं, ये काफ़ी अच्छे लगते हैं। धीरज वर्मा जी के जो वो BHERIYA बनाते थे, KOBI और BHERIYA, तो उनके विशांक बलि कोठार, KOBI और BHERIYA बहुत फेमस थे ऐसे कलर्स के लिए। और सबसे पहले ग्लोसी प्रिंट उन्हीं का आया था 1999 में और 1998 में, तो वो एक एंटिक पीस बन गए थे। आज अब तो सभी comics के ग्लोसी प्रिंट आ रहे हैं। ये निशाचर है, देखिए अंदर के कलर स्कीम कोई बहुत ज़्यादा इस तरीके की नहीं है, सिंपल कलर यूज़ किए गए हैं। कंप्यूटर इफेक्ट भी इतने ज़्यादा नहीं है इसमें। इसके जस्ट बाद मैं कलयुग की भी थोड़ा सा ग्लिम्स दे देता हूँ आपको। कलयुग Comics जो मैंने थोड़ी दिखाई थी आपको, इससे पहले जो मैंने विष अमृत Comics का रिव्यू किया था उसमें कलयुग के पीछे विष अमृत का ऐड था, वो मैंने यूज़ किया था अपने रिव्यू के लिए। इसमें फिर भी थोड़ी कलर स्कीम चेंज है, हालांकि जस्ट इसके जस्ट बाद ही पब्लिश हुई थी। इसमें कंप्यूटर इफेक्ट काफ़ी दिखेंगे आपको, जैसा राजनगर की तबाही में भी दिखे थे मैं, उस तरीके के कंप्यूटर इफेक्ट दिखेंगे। देव दानवों का कुछ इसमें बता रखा है। और ये कलयुग जो है निशाचर के कंटिन्यूशन में ही है, तो जब निशाचर एंड होती है तो उसके पीछे ये देखिए कितना ज़बरदस्त ऐड बना रखा है। और आप कलर देखिए, धीरज वर्मा जी के कलर, अनुपम जी, विनोद जी की इंकिंग, धीरज वर्मा जी कलर एकदम बेस्ट कॉम्बिनेशन है, देखिए आप। अच्छा शक्ति, खैर इसके बारे में कलयुग के समय बात की जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। 1998 निशाचर और कलयुग के पब्लिश होने से पहले वाला जो टाइम था, उस समय एक, एक और लेडी सुपर हीरो इंट्रोड्यूस हुआ था जिसका नाम था शक्ति। ये Nagraj की बाम्बी Comics से इनका डेब्यू हुआ था। ये बाम्बी का एक्चुअल ओरिजिनल कवर था, ये देखिए। इसके बाद उसका ग्लोसी में रिप्रिंट और निकला है जिसमें कलर स्कीम कम्प्लीटली देखिए अलग कर दी गई। ये बैकग्राउंड ये देखिए आप, जो लावा निकल रहा है इसमें से बिल्कुल अलग दिखा दिया है। तो कलर काफ़ी चेंज दिखेगा आपको, दोनों को आप मैच करेंगे तो। इसलिए मैंने ये टू कॉपीज़ में परचेज कर रखी है सिर्फ इस कवर आर्ट की वजह से, बस जो नहीं कलरिंग हुई है। खैर छोड़ते हैं इस चीज़ को। कलयुग का मैं इसके बाद रिव्यू करूँगा तो उसके बाद करेंगे। तो कलयुग को हटा देते हैं फ़िलहाल, इस ऐड को भी बंद करते हैं। और उस समय जैसा मैंने पहले भी बता रखा है, TWO IN ONE विशांक, जंबो विशांक आते थे, हर साल आते थे। ये 1999 में आया था, उसमें ग्रीन पेज होता था, काफ़ी सारे कॉन्टेस्ट वगैरह होते थे देखिए। और ये देखिए 1998 में तानाशाह सूरमा, खैर इसमें भी वही इन्फॉर्मेशन दे रखी है जो मैंने आपको बताई थी। 1996 में राजनगर की तबाही, 1997 में प्रलय विनाश, 8 में तानाशाह सूरमा हुए थे। और KOBI और BHERIYA बहुत ही ज़बरदस्त विशांक था KOBI BHERIYA का, फर्स्ट टाइम ग्लोसी में दिखाया गया था ये। देखिए चित्रांकन कंप्यूटर इफेक्ट सभी ने सराहा। और 1999 में यानी कि ये निशाचर कलयुग के साथ में बलि कोठार आया था। खैर फिलहाल वो इसका टॉपिक नहीं है। तो इसमें काफ़ी ग्रीन पेज वगैरह सब देखेंगे। ये ग्लोसी रिप्रिंट है। एक्चुअल जो Comics आया था 1998 में वो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का आया था। यही संख्या थी, सेम यही गेटअप था, एक एज it is वैसे ही इसको पब्लिश किया गया है।
यही इसमें कॉन्टेस्ट वगैरह हुआ करते थे, चित्र पहचानो, कुछ तो मैं भी पहचान सकता हूँ। खूनी खानदान, खैर छोड़ते इसको अभी फ़िलहाल, ये कॉन्टेस्ट किसी काम के नहीं है। तो ये निशाचर का मुख्य पृष्ठ है और फिर स्टोरी शुरू। अच्छा, इसमें एक बात और बता देता हूँ आपको, इसमें कलरिंग वगैरह किसने की है उसके देखते हैं फिर, काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा आपको। देखिए, कथा जोली सिन्हा, चित्र Anupam Sinha, इंकिंग मनु विनोद दिलीप चौबे। इसका मतलब समझाता हूँ। देखिए, DOGA की इंकिंग मनु ने की है, क्योंकि मनु जी द्वारा बनाया गया DOGA बहुत ही क्लासिक लुक था, और Dhruv की अनु इंकिंग विनोद जी कुमार जी करेंगे। और ये कुछ शुरू के सीन है, देखिए दिलीप चौबे जी जो तिरंगा बनाते थे, आपको वैसे चित्रांकन दिखेगा। तब जाकर मुझे इंकिंग का रोल क्लियर हुआ था कि पेंसिलिंग का रोल तो है नो डाउट, पर इंकिंग का एक बहुत बड़ा रोल है चित्रों में। देखिए बिल्कुल आपको मनोज जी जैसे DOGA दिखेगा सिर्फ इंकिंग की वजह से। देखिए तो इसमें वो फील थी कि Dhruv देखोगे तो आपको अनुपम जी द्वारा मिले, मिलेगा, और DOGA जो आपको मनोज जी वाला मिलेगा। उस समय के TWO IN ONE विशेषांक जो होते थे उसमें बहुत ज़्यादा क्वालिटी का ध्यान रखा जाता था। ऐसे एक नहीं कई विशेषांक बने थे उस समय। कुछ मैं आपको दिखाऊंगा तिरंगा, BHERIYA वगैरह के भी, कि BHERIYA जो बनाएंगे वो धीरज में बनाएंगे, DOGA बनाएंगे तो मनु बनाएंगे, तिरंगा बनाएंगे तो दिलीप चौबे जी बनाएंगे। यूनिक स्टाइल होता था ये आर्टिस्ट का, और एक हम आइडेंटिफाई कर पाते थे कि हाँ तिरंगा मतलब दिलीप चौबे जी वाला, मनु जी का DOGA और Anupam Sinha जी द्वारा बनाया गया Nagraj Dhruv. तो ये, ये जो ये कुछ सीन है जो दिलीप चौबे ने इंक वगैरह किए हैं। खैर अब विनोद जी की इंकिंग आ गई, ये देखिए आप। इस तरीके का इसका सिंपल कलर स्कीम तो बहुत ज़्यादा तड़क भड़क इसमें नहीं था। और ये देखिए दिलीप चौबे जी ऐसा बनाते थे, साफ दिख रहा है कि दिलीप चौबे जी ने इंकिंग की है, क्लियर दिख जाता है। ऐसा कभी अनुपम जी के चित्रों में ऐसा मुश्किल दिखता था। तो तीनों इंकर का काम है, अच्छा लगता है कि जो विशेषांक है इसको एक कलेक्टेबल आइटम, आइटम बनाया जाता है। और सबसे बड़ी विशेषता उस टाइम पे ये हुआ करती थी, सिंगल इशू में स्टोरी ख़त्म हो जाया करती थी, और अगर कोई सीरीज होती थी तो वो ज़बरदस्त सीरीज हुआ करती थी। ये देखिए इसमें एक ऐड है, खून का खतरा, DOGA की comics का। ये देखिए इसमें सेट डिटेल्स यहाँ दे रखी है, खून का खतरा, राजा बाकेलाल, ये comics भी है मेरे पास में। फिर एक और कॉन्टेस्ट दिखा रखा है, रक्षक कॉन्टेस्ट। क्योंकि गर्मियों के ये जो जंबो comics होते थे, प्रलय विनाश, तानाशाह सूरमा, राजनगर की तबाही, निशाचर कलयुग, KOHARAM कयामत, ये सब गर्मियों की छुट्टियों में आया करते थे। इनकी प्लानिंग इस तरीके से होती थी कि बच्चे उस समय, ये वो टाइम था हमारा वाला जब गर्मियों की छुट्टियों में कुछ नहीं करने को होता था, मतलब पूरी तरीके से जस्टिफाइड होता था। आप घूमो बाहर, लूडो खेलो, comics पढ़ो, उसमें पेरेंट को रोक टोक नहीं करते थे। लेकिन हाँ, एग्ज़ाम्स वगैरह में आप फिर comics वगैरह हमारे घर में अलाउ नहीं होती थी, नॉर्मल टाइम में भी और एग्ज़ाम टाइम में भी। एग्ज़ाम टाइम में तो बिल्कुल नहीं। खैर, तो ये आर्ट वर्क है, कुछ इन्फॉर्मेशन है निशाचर के बारे में। सबसे इंटरेस्टिंग इसकी ये है बात कि नाग Super Commando Dhruv और DOGA दोनों ही विदाउट सुपर पावर वाले ही सुपर हीरो हैं। और विलेन देखिए आप, बिल्कुल देव दानव वाला कनेक्शन है और किस तरीके से इन्होंने टक्कर ली, बहुत इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग स्टोरी है। और जो ये ओरिजिनल जैसा डिफरेंट है ना, बहुत मज़ा आया इसको, क्योंकि ये जो चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये ग्रीन पेज है, star mail for super commando Dhruv, poison post for Nagraj, तो मज़ा आता पढ़ने। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है लास्ट में, कॉमिक समाप्त, इंतजार शुरू कलयुग का। क्योंकि कोई भी कॉमिक हो, Super Commando Dhruv DOGA हो, Nagraj Dhruv हो, अकेले Nagraj हो, हमको पता है कि लास्ट में वो जीतेंगे तो सही, पर किस तरीके से जीतेंगे वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, कैसा ट्रीटमेंट मिला हुआ है। तो देखिए जो भी हुआ वो जीत जीत गए होंगे, तो देखिए, पर ऐसा होना नहीं था, क्योंकि असुर लोक में दूसरे नए तरीके ईजाद किए जा रहे थे। देखिए कि हमने सदियों तक इंतज़ार किया, पर हमारा सबसे जांबाज प्राणी निशाचर एक बार फिर असफल हो गया। अगर वह सफल हो जाता तो मानव हमारी भक्ति करते और उस भक्ति से हमको वह शक्ति मिलती जिससे हम देवताओं को नष्ट कर पाते, पर ऐसा नहीं हुआ। अब हम इंतज़ार नहीं करेंगे, ऐसा वार करेंगे कि ख़त्म हो जाएगी देवों की सृष्टि, न रहेंगे मानव, न रहेगी भक्ति। तो इसके बाद देवीय कनेक्शन की वजह से ये कलयुग प्लान हुआ था, जिसका मैं नेक्स्ट रिव्यू करने वाला हूँ। और इसीलिए इसमें शक्ति का इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि RAJ Comics में एकमात्र ये ऐसा कैरेक्टर है, 1998 में इंट्रोड्यूस हुआ था। मैंने पहले ही बताया था, फिर दिखाया था, बाम्बी Comics से इंट्रोड्यूस हुआ था। और इसके हर हीरो सुपर हीरो के साथ में इसकी comics आई थी शक्ति की, DOGA शक्ति, परमाणु शक्ति, Dhruv शक्ति, बाम्बी, इस तरीके के काफ़ी कॉम्बिनेशन आए थे, BHERIYA शक्ति, ANTHONY शक्ति है मानुष। खैर, तो यही एक देवी देवी का अंश है, ऐसा सुपर हीरोइन इसको बनाया गया है, super hero, lady super hero मान सकते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर बनाया गया है। तो यही इसमें टक्कर दे सकती थी। तो इस तरीके से इसमें इंटरव्यू करके ये कह रहे हैं, ये कलयुग का ऐड है इसमें। तो फिलहाल तो खैर कलयुग के बारे में है नहीं, निशाचर का कंटिन्यूएशन इसलिए मैंने दिखाया आपको। तो अपने निशाचर की रिव्यू को मैं इसी ऐड पर एंड करता हूँ। फिर से इसका कवर निकाल लेते हैं और इसका ऐड आपको फिर से दिखा देता हूँ मैं। निशाचर। अच्छा, सर्वनाश का मैंने आपको ऐड दिखाया था, उसका भी कनेक्शन बता देता हूँ। ये देखिए सर्वनाश निशाचर के बाद में Super Commando Dhruv DOGA का विशेषांक था, जो 2006-7 के आसपास आया था, 6 में आया था। ये देखिए, इसकी भी टू कॉपीज़ मेरे पास है, वो एक ओरिजिनल है फोर्टी रुपीज़ का, एक रिप्रिंट है एटी रुपीज़ का। ओरिजिनल जो है वो थोड़ा सा देखिए, इसका थोड़ा पर्पल बॉर्डर में आई थी ये Comics, और मेरे पास जो रिप्रिंट है इसके थोड़ा वाइट बॉर्डर थे, थोड़ा थोड़ा कलेक्टेबल लग रहा था इसलिए ले लिया इसको। खैर इसका भी रिव्यू करेंगे बाद में। ये मतलब ऐसा था कि Dhruv DOGA के दो विशेषांक आए थे टू इन वन में, इस वजह से उसका आपको मैंने एक सीन दिखाया था। तो यही एंड करते हैं इस वीडियो को। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।